दोस्तों, पटना मेट्रो रेल में वैकेंसी आई है तो चलिए आप सभी इस वैकेंसी के बारे में संपूर्ण जानकारी देखिए। आप देखिएगा दोस्तों, बिहार के इतिहास में ये पहली बार वैकेंसी होने जा रही है और आप सभी बिहार वासियों का जो सपना है मेट्रो में चढ़ने का, अब ये कुछ ही सालों में पूरा होने जा रहा है। तो मेट्रो चलाने के लिए चाहिए स्टाफ और स्टाफ के लिए यहाँ पर भर्ती भी करना पड़ेगा, तो उसी से संबंधित है। तो चलिए पटना मेट्रो रेल भर्ती के बारे में आप सभी संपूर्ण जानकारी देखिए। आप में से कौन-कौन इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, हर एक चीज़ के बारे में फुल डिटेल्स देने वाले हैं। अब देखिए दोस्तों, जैसी वैकेंसी आई थी आप लोगों की ओर से कमेंट करके पूछा जा रहा था कि सर इसके बारे में फुल डिटेल्स जानकारी दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर देखिएगा तो हमेशा ऑथेंटिक जानकारी मिलता है। तो कैसे क्या फॉर्म फिलअप करना है, आप में से कौन-कौन भर सकते हैं, हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को फुल डिटेल्स जानकारी देने वाले हैं। और दोस्तों ये बताइए कि आप में से कौन-कौन C G L four Bihar S S C group D, क्योंकि ये सब जो वैकेंसी है ना अच्छे खासे पदों पर फुली ऑफिस वाले जॉब, तो Bihar S S C group D की कौन-कौन इंतजार में है, सी जी एल फोर के कौन-कौन इंतजार कर रहे हैं। हाल फिलहाल में देखिएगा तो बहुत सारी वैकेंसी जारी किया गया जो भी पेंडिंग में था। तो कौन-कौन चाहते कि ये जो भी पेंडिंग है ऑफिशियल जॉब से संबंधित, जिसमें एग्जाम पैटर्न बिल्कुल नॉर्मल रहता है, ये सभी वैकेंसी दी जाए। आप सभी अधिक से अधिक कमेंट करके बताइए। और अगर आप सी जी एल फोर के बारे में अपडेट जानना चाहते हैं, कब तक वैकेंसी आ जाएगी, कितने पदों पर, तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम आप लोगों को एक वीडियो में इसके बारे में ऑथेंटिक अपडेट दे देंगे। अब चलिए ये देखिएगा तो पी एम आर सी एल का ऑफिशियल वेबसाइट है। पी एम आर सी एल यानी कि Patna metro rail corporation limited. तो ये जो पटना में देखिएगा तो जो यहाँ पर रेल चलने वाला है मेट्रो रेल, तो ये पी एम आर सी एल के माध्यम से जिस तरह से देखिएगा दिल्ली में डी एम आर सी है यानी दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन, तो इसी तरह से पटना में भी Patna metro rail corporation limited P M R C इसका नाम रखा गया है। तो ये देखिएगा पटना मेट्रो रेल का ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट के आने के बाद यहाँ से देखिएगा तो रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन यहाँ पर है, न्यू रजिस्ट्रेशन, क्रिएट अकाउंट, यहाँ पर क्लिक करके आपको रजिस्ट्रेशन करना है। फिर इसके बाद मोबाइल नंबर पासवर्ड से लॉगिन करना है। अगर पासवर्ड भूल जाते तो यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड इस तरह से ऑप्शन है। ये हो गया रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस। अब ये है कि आप में से इस फॉर्म को फिलअप कौन-कौन कर सकते। देखिए जब ये वैकेंसी आई थी तो आप लोगों की ओर से पूछा जा रहा था कि सर जी इस वैकेंसी के बारे में फुल डिटेल्स जानकारी दीजिए। अब देखिए इस चैनल पर जो भी जानकारी मिलता है ना, हमेशा आप लोगों को ऑथेंटिक जानकारी मिलता है। तो फिर इस चैनल पर वीडियो आने के बाद आप सभी कंफर्म हो जाते हैं कि हाँ ये वैकेंसी आई है, ऐसे फॉर्म फिलअप करना है इस वेबसाइट से, सभी चीज़ों के बारे में फुल डिटेल्स जानकारी मिल जाता है। तो सोचिए एक वीडियो के माध्यम से आप लोगों को इसके बारे में फुल डिटेल्स में जानकारी दे देते हैं। अब आप सभी इस चैनल के साथ जुड़े हुए हैं तो बिहार में खास करके कोई भी वैकेंसी, कुछ भी अपडेट आएगा तो कुछ भी चीज़ आपको छूटेगा नहीं। बस आप सभी निश्चिंत होकर तैयारी कीजिए। बस आप सभी चैनल सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए, हर एक चीज़ के बारे में हम आप लोगों को अपडेट दे देते हैं। तो ये देखिएगा दोस्तों, वेबसाइट पर आने के बाद इस थ्री लाइन पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शन यानी निर्देश दिया हुआ है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिएगा आवेदक website state dot Bihar dot G O V dot in urban पर उपलब्ध विज्ञापन विवरण देखिए। ये देखिए मेट्रो जो होता है ना शहरी क्षेत्र के रिलेटेड होता है, इसलिए अर्बन यानी कि शहरी क्षेत्र का जो नगर विकास एवं आवास विभाग जो है उसी की वेबसाइट पर ये डिटेल्स दिया हुआ मेट्रो उसी के अंतर्गत आने वाला है। लॉगिन से पहले देखिएगा तो रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। लॉगिन करने के बाद user ID, mobile number, password का उपयोग करेंगे। अभ्यर्थी अपनी एकल लॉगिन आईडी से एक से अधिक के लिए आवेदन कर सकती है, यानी एक बार रजिस्ट्रेशन जो आप कीजिएगा उसी से आप एक से अधिक पोस्ट के लिए फॉर्म भी फिलअप कर सकते हैं। आवेदन करने से पहले पात्रता मानदंड जरूर पढ़े और अंतिम सबमिट करने से पहले सबमिट बटन पर क्लिक करें। अंतिम परिस्थिति के बाद संशोधन की अनुमति नहीं है, तो सोच समझ के आपको फिलअप करना है सभी डिटेल्स। अपूर्ण आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। सभी संचार एवं पत्राचार दिए गए मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी पर किए जाएंगे। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर कलर्ड पासपोर्ट साइज है, यहाँ पर 50 के बी का होना चाहिए, जे पी ई जी या फिर पी एन जी फॉर्मेट में। सिग्नेचर का 20 के बी का है। डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट फाइल 200 के बी पी डी एफ में, तो जितने भी डॉक्यूमेंट लगेगा सब आपको दो दो सौ के बी का एक प्रत्येक बनाना है और फिर उसके जगह पर टेंथ ट्वेल्थ जो भी डॉक्यूमेंट है ये सब आपको देना पड़ेगा। फोटो मस्ट बी क्लियर, यहाँ पर देखिएगा नोट सेल्फी आपको यानी सेल्फी नहीं अपलोड करना है, नोट ब्लड यानी क्लियर क्वालिटी का फोटो आपको अपलोड करना है। ये हो गया दोस्तों निर्देश। अब यहाँ पर देखिएगा ये जो वेबसाइट दिया हुआ है state dot Bihar dot G O V dot in, चलिए इस वेबसाइट पर चलते हैं। ये देखिएगा तो बिहार सरकार का ऑफिशियल वेबसाइट है। वेबसाइट का जो नाम है अर्बन डेवलपमेंट हाउसिंग डिपार्टमेंट, यानी कि नगर विकास एवं आवास विभाग। तो इससे संबंधित ये वैकेंसी है। अब आपको वैकेंसी से संबंधित चीज़ें देखने के लिए थोड़ा नीचे आ जाना है आपको। नीचे में आइएगा यहाँ पर तो देखिएगा रिक्रूटमेंट वाले टाइप में ये नहीं है, नोटिस बोर्ड वाले टाइप में इसको अटैच किया गया है। तो इस नोटिस बोर्ड पर आप क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए जो भी चीज़ें हैं यहाँ पर दिखेगा। तो ये जो देखिएगा तो नोटिस आपको दिख रहा होगा, Patna metro rail corporation limited recruitment advertisement number यहाँ पर है पी एम आर सी एल, देख सकते हैं। इसी तरह से 2004 यहाँ पर चार दो हज़ार इक्कीस ए बहत्तर। तो ये आप 2021 में मत जाइएगा, अभी वाला लेटेस्ट देखिए, ये नोटिस का नंबर होता है, ये कुछ भी हो सकता है रैंडमली। इसके बाद देखिएगा फिर से यहाँ पर है 13 मार्च 2024 का, फिर से यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट है। इसके बाद देखिएगा फिर से 13 मार्च का, तो ये अलग अलग तरह का एडवर्टाइजमेंट है, तो सबके लिए अलग अलग तरह का कंडीशन भी रखा गया है। तो ये तो दोस्तों आपको पता चल गया कि बिहार सरकार की वेबसाइट पर भी ये नोटिफिकेशन आया हुआ है, तो यहाँ से आप सभी देख लिए। अब चलिए आप में से इस फॉर्म को फिलअप कौन-कौन कर सकते हैं। तो देखिए पी एम आर सी online के वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर वैकेंसी वाले टैब पर आपको क्लिक, यहाँ जो आपको दिख रहा है थ्री लाइन, इस पर क्लिक कीजिएगा। ये मेनू बटन होता है, इस पर क्लिक करने के बाद home, vacancy instruction, admin login, तो आपको अपना वैकेंसी वाला टैब पर क्लिक करना है। इसमें देखिएगा तो बहुत सारे अलग अलग तरह का पोस्ट है। यहाँ पर देखिएगा 13 मार्च 2024 के डेट का है, यहाँ पर 4 अप्रैल 2024 इसका लास्ट डेट रखा गया। डायरेक्टर इलेक्ट्रिकल सिस्टम, ये सब हायर लेवल का पोस्ट होता है। अब ये होगा कि क्या हम सभी फ्रेश वाले फॉर्म भर सकते हैं यानी, तो सभी चीज़ों के बारे में आपको अगले एक मिनट में क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर अलग अलग तरह के देखिएगा, डायरेक्टर प्रोजेक्ट है, चीफ फाइनेंस ऑफिसर है, जीएम है, जीएम वर्क है, इसके बाद देखिएगा यहाँ पर जनरल मैनेजर संबंधित पोस्ट है। इसके बाद यहाँ पर ए पी आर ओ है, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल है, असिस्टेंट इंजीनियर यहाँ पर है, अकाउंट असिस्टेंट। देखिए अकाउंट असिस्टेंट ये सब जो पोस्ट होता है नॉर्मल क्वालिफिकेशन वाले, बाकी देखिएगा तो बहुत हायर लेवल का पोस्ट है। जेई में खास करके आप जूनियर इंजीनियर में फिलअप कीजिएगा, असिस्टेंट इंजीनियर में, तो इसमें आपको डिप्लोमा बीटेक ये सब डिग्री मांगा जाता है। इसके बाद देखिएगा एक ऑफिस असिस्टेंट है, यानी कि यहाँ पर कार्यालय परिचारित संबंधित ये पोस्ट हो गया। तो चलिए इसी नोटिफिकेशन को यहाँ से डाउनलोड करते हैं और फिर एक देखने के बाद आपको सभी चीज़ों के बारे में क्लियर हो जाएगा। और इसके बारे में देखिए आप लोगों की ओर से कमेंट करके पूछा जा रहा था, तो सोचे एक वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे देते हैं, तो फिर आप सभी संतुष्ट हो जाइएगा कि हम भर सकते हैं या नहीं। तो यहाँ पर देखिएगा तेरह मार्च 2024 का एडवर्टाइजमेंट है। यहाँ पर देखिएगा एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट, ऑफिस असिस्टेंट, इस तरह से हो गया। State dot Bihar dot G O V dot in P M R C online के वेबसाइट से फिलअप करना है। ये फॉर्म चौदह मार्च से फिलअप होना शुरू हुआ है, चौदह चार अप्रैल 2024 इसका लास्ट डेट है। तो ये सब तो आप देख लिए। अब देखिए यहाँ से अन्य चीज़ों के बारे में डिटेल्स में देखिए, तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों Patna metro rail corporation limited के अंतर्गत विभिन्न पदों पर प्रतिनियुक्त अथवा संविदा के आधार पर योग्य अभ्यर्थियों से वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से नियोजन हेतु आवेदन की सूचना। तो देखिए इसमें आपको सिलेक्शन के लिए एग्जाम नहीं देना, इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन होने वाला है। दूसरा चीज़ यहाँ पर प्रतिनियुक्त का मतलब क्या है, तो इसके बारे में भी आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा भारत सरकार, राज्य सरकार, भारत सरकार के उपक्रम, किसी राज्य सरकार के उपक्रम में कार्यरत योग्य अभ्यर्थियों से प्रतिनियुक्त के आधार पर Patna metro rail corporation limited के अंतर्गत निम्नलिखित पदों पर नियोजन हेतु आमंत्रित किया जाता है। अथवा यहाँ पर देखिएगा भारत के किसी प्रतिष्ठित निजी संस्थान में कार्यरत योग्य अभ्यर्थी भी निम्नलिखित पदों पर संविदा के आधार पर आवेदन कर सकते हैं। देखिए पहला चीज़ तो ये है कि आप बिहार सरकार के अंतर्गत या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत कहीं भी या पीएसयू जो अर्ध सरकारी जो भी डिपार्टमेंट है, जैसे ये सब हो गया, भेल हो गया, गेल हो गया, सेल, ये सब चीज़ें जो है पीएसयू से संबंधित है। तो अगर आप इसमें भी जॉब कर रहे हैं तो वहाँ आप जो भी पोस्ट पे जॉब में है तो इसके लिए आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो वहाँ से होगा क्या कि आपकी प्रतिनियुक्ति मेट्रो में, पटना मेट्रो में हो जाएगी अगर आप ये चाहते हैं बिहार में आना। तो ये हो गया पहला कंडीशन। दूसरा, अगर आप प्राइवेट जॉब में भी है, यहाँ पर देखिएगा प्रतिष्ठित संस्थान, आप सोच रहे होंगे कि किसी भी जॉब में नॉर्मल, तो नॉर्मल वालों का नहीं होने वाला। ठीक ठाक कंपनी में अगर आप प्राइवेट जॉब में है तो यहाँ पर संविदा कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आपको लिया जाएगा, एक्सपीरियंस इन सभी चीज़ों को देखते हुए। ये देखिए फ्रेश स्टूडेंट के लिए बहाली नहीं है। अब ये है कि फ्रेश स्टूडेंट की बहाली कब आएगी, तो ये मेनली जो बहाली है दोस्तों पटना में जो मेन ऑफिस है पटना मेट्रो से संबंधित, उसके लिए बहाली है। और अभी देखिए एक दो साल के बाद यहाँ पर पूरे बिहार में मेट्रो शुरू हो जाएगा, बिहार मतलब पटना में। तो यहाँ पर जितने भी जैसे गांधी मैदान स्टेशन हो गया, कंकड़बाग स्टेशन हो गया, ये सब जो भी स्टेशन है, तो इसके लिए यहाँ पर क्या होगा कि अच्छे खासे स्टाफ की ज़रूरत पड़ेगी, एक स्टेशन पे दस पंद्रह बीस इस तरह से। तो उसके लिए यहाँ पर एक अलग से फिर कुछ दिनों में बहाली आ रही है, जिसमें आपको I T I level पर टेक्नीशियन देखने को मिलेगा, टेंथ लेवल पर ऑफिस अटेंडेंट यानी कार्यालय परिचारी वाला हो गया वैकेंसी। इसके बाद बारहवीं लेवल पर टिकट कलेक्टर, ये सब टीसी वाले पोस्ट, तो बहुत सारी वैकेंसी कुछ ही महीने में आ रही है। तो आप सभी के लिए फ्रेश रहने वाला है और आप लोगों की ओर से कमेंट करके पूछा जा रहा था, तो इस वीडियो में आपको क्लियर हो गया। तो इसमें देखिए जितने भी तरह का पोस्ट है ना, अगर आप जॉब में है तो यहाँ से आप अपना डिटेल्स देख लीजिए। यहाँ पर जो भी एक्सपीरियंस मांगा गया है ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं। तो डेपुटेशन का मतलब होता है पहले से वहाँ पर है और यहाँ पर आपकी प्रतिनियुक्ति होगी। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में है तो फिर कॉन्ट्रैक्ट पर आपका सिलेक्शन होगा। फॉर्म आप सभी चौदह मार्च से लेकर के चार अप्रैल के बीच में फिलअप कर सकते हैं। योग्यता अनुभव के आधार पर आपको इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन इसमें होने वाला है। तो फॉर्म भरने से पहले आप इस नोटिफिकेशन को यहाँ से भी आप वीडियो को रोक करके देख सकते हैं, पूरा पढ़ सकते हैं। एज का कंडीशन ये सब चीज़ें के बारे में यहाँ से हो गया। इसमें देखिएगा एक ही पोस्ट नहीं है, बहुत सारे अलग अलग तरह का पोस्ट है, तो सभी के बारे में यहाँ से आप सभी देख सकते हैं। यहाँ पर पीडीएफ पर क्लिक कीजिएगा, इसको पूरा डाउनलोड करके आप सभी पढ़ सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप लोगों को क्लियर हो गया कि ये वैकेंसी सबके लिए नहीं है, सबके लिए जो फ्रेश बहाली है कुछ दिनों में आ रही है, ये अच्छे खासे पदों पर होगी अलग अलग क्वालिफिकेशन के आधार पर। हर एक चीज़ के बारे में हम आप लोगों को अपडेट कर देंगे। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं, ये आपके काम का चैनल है, फटाफट सब्सक्राइब कीजिए। आप लोगों की ओर से पूछा जा रहा था तो इस वीडियो में आप लोगों का सभी डाउट क्लियर हो गया, कैसे क्या फॉर्म फिलअप करना है, किस वेबसाइट से फिलअप करना है।